सबनों चैनल ते खुशामदीद आदाब उमीद करते हैं खेरियत नाल होगे ते आज सताई भाई पजाद एक और नक्षा जड़ा डिफरेंट प्लैनिंग नाल मुफ्तलिफ अधी प्लैनिंग की ती कि यह देवेच ते चौड़े नाल शेयर कर रहे हैं सताई फोट फ्रांट ते प्जाब फोटस दी लंबाई है सब तो पहले चाल देंगा नक्षेते उपर एह बेडरूम बैक साइड ते दो बेडरूम रखे ने बारां फुट नौइंच बाई चौदा फुट दा है जड़ा डोर है डोर दे नाल एह साइड ते दूसरा डोर है इस बेडरूम दा साइज भी बारां फुट नौइंच बाई चौदां फुट है कारनर ते जड़े पिलर नजर आ रहे ने रैड कलर दे कंक्रीट पिलर होंगे यानिके इस नो फ्रेम दिता गया इस बिल्डिंग नो जड़ा ये नक्षा त्यार हो रहा है एदे विच आप इस रखे किते चार इंस कीती है किते नौ इंस कीती है ताकि लोड जड़ा डिवाइड़ हो सके थे इनौ फ्रेम दे शकल दे लिती गई है इतना एक एक अटैच बात है दोना बेडरूम दे बेड्रूम दा साइज बारां फूट नौ इंच ते बात्रूम दा साइज आठ फूट साड़े चार इंच है इसे नाल OTS रख्या है पांच फूट छे इंच बाई तेन फूट तेन इंच वेंटिलेशन वास्ते यह हिस्सा वेंटिलेशन वास्ते एदे वेच बात दी विंडो आगी वेंटिलेटर ते एस बेड्रूम दी वी विंडो आगी एस साइर ते फैमिली जड़ा हाल एरिया उपन बच रहा उस्ते वेच भी वेंटिलेशन वास्ते जगाते विंडो आगी उस दिन आल बेडरूम आ गया नौ फूट चेंज भाई दस फूट इस साइज है बेबी बेड यानिके स्माल बेड है अच्छा पैसेज जड़ा बचेगा सेंटर दे वेचे साथे पांच फूट दा बचेगा साथे पांच फूट पैसेज है गली है एस साइड ते सेंटर प्लैनिंग एस जगह तक सेंटर प्लैनिक है उस दो बाद एक किचेन आ गया बेड रूम उस साइड ते बेड बेड रहे है एस साइड ते किचेन है 9.6 बाई 10 फूट दा इस जगह ते ड्राइंग रूम है नौ फूट साधे दास इंच बाई 11 फूट देड इंच इस बेड रूम दे नाल वी अटेच बात इस ता डूर है साथ फूट बाई साधे चार इंच चार फूट साधे चार इंच जिड़ा बादा साइज है एदी वेंटिलेशन वास्ते ऐस जगह ते है विंडोर आया एक्जास्ट रखे थे बेड रूम दी ड्राइंग रूम दी जड़ी विंडो है वह अस जगह ते इस तरह आन फूर आ सेड़ी दे इंट्रेंस डेक दे स्टेप ने दो स्टेप ने जड़ा शेड़ अरिया तो नो डाटर लाइन नजर आ रही है शेड है रूफ शेड प्रोजेक्शन सेड़ी इतो स्टार्ट होएगी इस तरह कोम के बार आरी साइड ते ओपन हो जाएगी एक पोर्च दा एरिया गिराज दा यह नहीं के गिराज दा साइज है नौ फूट साड़े चेंच पाई सतारा फूट इस्थो तक मेंगेट जेड़ा नौ फूट दा गेट साड़े हुट फूट दा एस ते नाल आफ गेट दे फिलर सीगे रेड कलर दे अच्छा हों एदे बैच फ्रेम की स्था बने आए एक पिलर दूसरा है त्स्रा चत्रा इस आत्रा एक साइड थे पिलर एवी पिलर एवी फ्रें बनझेगा इसे एंदर होगण आप इसे तरह एंच sa ही यहीं कि ंदे चार एंच एवी जा एवी जारेंच वी चार एंच एक दुर्म पहलेशिए नो इंच कि जिसे नहीं तुर्ड़ कि नो इंच्ट्टि एंग जा yang झें अच्छी बैक सेड़ दी एक है एक फ्रांट दी में डूर दी एक नौ इंच्टियां ने बाकिसार यहां चार इंच्टियां अच्छा एक चार इंच्टियां क्यों कीती हैं ते नौ इंच्टियां क्यों क्यों कीती हैं क्योंकि लोड जड़ा पूरी छाद्धा बिल्डिंग जड़ा लोड उसनों डिवाइड कीता कालमा दे उपर एक कालम जड़े ने दिते साइडा थे एक नेक्ट हो जानगे थले प्लेंट भीम दे वेच वी ते उपर जड़ा लेंटल होएगा उस दे वेच भी ते इस सारा स्ट्रक्चर इस तरह मजबूत रहेगा वोदे वेच के लोड भी डिवाइड हो गया ते नाल खर्चा भी काट गया ते में डोर है ऐस जगह ते में डोर साइज होएगा पांच फूट अना दे निशेज रखे ने यह निके गलास विंडो के लो दूसरी गलास विंडो है ते इस दिनाल एह हिस्सा जड़ा फ्रेंट ते है एपन र एक दो तेन तेन बेडरूम ने एक किचन है इस दिनाल ओटीएस है दोना साइडा थे पाथ ने अटैच तो एक ड्राइंग रूम ना अटैच है इस बाद स्टेर हाल यानिके गिराज भी आ गया स्टेर हाल भी आ गया ते इदे वेच सिर्फ एक अमियां के सेन नहीं है अगर ड्यूल आप्शन है इस दे वेच अगर तुसी एक कमरा कटा दोगे एक खत्म कर दोगे ते इस सेन बांग जाएगा किचन दी जरूरत है किचन सेन में इसे तरह रहेगा लेकिन अगर तुसी सेन ही इस्तमाल करना ते तुसी टाफ लो जैनिके दा जड़ी चछत होएगी वैसनों तुसी सेन देता हो ते इस्तमाल कर सकते ऐसी पँजमरला कारता नक्षा स्टाई बाई पज्यादा इसनों अगर तुसी भासल करना होए ऐसे देते होए नंबर ते राप्ता कर सकते हो या अपनी कोई मर्जी दा कोई प्लान कोई नक्षा त्यार करवाना चांदे हो को डिजाइन बर्माना चांद देओ फिर भी इस देते होई नमबर ते राप्ता करके मुनासब की मच त्यार करवा सकते हो इस उलावा कोई भी नक्षद बारच राय होई त्वाड़ी तो भी कमेंट सेक्शन देवेच शेयर कर सकते हो थले कमेंट कर सकते हो बहुत शक्रिया, अलाह आफिस